Hello everyone, welcome to Crazy GkTrick. Friends, हाल ही में हमको देखने को मिलता है कि हमारे former vice president of India Hamid Ansari ji पर कुछ एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं। यहाँ पर पाकिस्तान के एक जर्नलिस्ट ने ये एलिगेशन लगाया है कि India के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने स्पाई किया है ISI के लिए और ये इन्फॉर्मेशन जर्नलिस्ट के थ्रू ISI तक पहुंचाई गई। तो ये बहुत ही serious allegations हैं जो पाकिस्तान के जर्नलिस्ट ने लगाई हैं। आज हम यहाँ पर इसी controversy के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर हम देखेंगे कि क्या-क्या एलिगेशंस लगाई गई हैं, इस controversy को लेकर BJP ने क्या कहा, hamid ansari जी ने क्या रिप्लाई दिया और यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ने क्या कहा, और लास्ट में फ्रेंड्स हम vice president of India का Indian democracy में क्या रोल होता है इसको भी डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि आखिरकार ये controversy है क्या। पाकिस्तान के जर्नलिस्ट Nusrat Mirza ने एक दूसरे जर्नलिस्ट शकील चौधरी, जो यूट्यूबर भी हैं, उनको जब वो वर्चुअली इंटरव्यू दे रहे थे वहाँ पर उन्होंने ये बोला कि India के former prime minister Hamid Ansari ji ने उनको लगभग 5 बार India बुलाया और इन सब विजिट्स पर कुछ सीक्रेट्स इन्फॉर्मेशन शेयर की गई उनके साथ, और ये इन्फॉर्मेशन को फिर Nusrat Mirza ने ISI तक पहुंचाया। ये इंटरव्यू जैसे ही पब्लिक डोमेन में आता है वैसे ही controversy चालू हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि BJP के प्रवक्ता Gaurav Bhatia जी ने यहाँ पर इस एलिगेशन को लेकर Mr Hamid Ansari से अपनी सफाई मांगी। उन्होंने बोला कि वो जानना चाहते हैं कि जो पाकिस्तान के जर्नलिस्ट Nusrat Mirza ने यहाँ पर इल्ज़ाम लगाए हैं Mr Hamid Ansari पर, उनमें कितनी सच्चाई है, क्या यहाँ पर कोई बात छुपाने की कोशिश की जा रही है। ये सब सवाल पूछेगा यहाँ पर Gaurav Bhatia द्वारा। उसके बाद हम सोशल मीडिया पर देखते हैं कि इस इशू पर काफ़ी लोगों ने बहुत कुछ बोला। यहाँ पर BJP के बहुत सारे नेताओं ने ट्वीट किए, कमेंट्स किए और ये इशू सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल चल रहा है इस वक्त। यहाँ पर सब लोगों ने इस controversy को लेकर सफाई मांगी है और गवर्नमेंट से जांच करने की अपील की है। इन बातों को देखते हुए Mr Hamid Ansari ने एक लेटर इशू किया। उस लेटर में उन्होंने बोला है कि उनके खिलाफ झूठ फैलाया जा रहा है और इस झूठ फैलाने के पीछे मीडिया का हाथ है और जो BJP के प्रवक्ता हैं इनका हाथ है। hamid ansari जी ने अपने लेटर में और भी बातें कही, आइए उनको देखते हैं। hamid ansari जी ने कहा कि जब वो वाइस प्रेसिडेंट के पद पर थे और बहुत सारे जर्नलिस्ट को इनवाइट किया गया था international conference of jurist on international terrorism पर, तब वो इन्विटेशन पूरे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा दिए गए थे। इन इन्विटेशंस में वाइस प्रेसिडेंट का कोई रोल नहीं होता है और उन्होंने अपनी तरफ से किसी को भी पर्सनली इनवाइट यहाँ पर नहीं किया है। इस controversy में एक नया मोड़ आता है जब एन के सूद जी ने एक एलिगेशन लगाई Mr Hamid Ansari पर, जहां पर उन्होंने कहा कि जब Mr Hamid Ansari ईरान में India के एम्बेसडर थे तब उन्होंने बहुत ही क्रूशल इन्फॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में ला दी थी, जिससे रॉ की एक यूनिट काफ़ी खतरे में आ गई थी। मगर इस चीज़ को लेकर Mr Hamid Ansari जी ने कहा कि जब वो ईरान में थे as a ambassador of India, तब उनके काम को लेकर गवर्नमेंट के पास पूरी इन्फॉर्मेशन है। उन्होंने वहाँ पर क्या किया क्या नहीं किया वो डाटा गवर्नमेंट के पास है। वो उन बातों को आज पब्लिक डोमेन में नहीं बोल सकते क्योंकि वो India के लिए सीक्रेट इश्यूज हैं।
इसलिए उन्होंने यहाँ पर इतना ही बोला कि उन्होंने जो भी किया उस सब का डाटा गवर्नमेंट के पास है। साथ ही उन्होंने ये बात भी हाईलाइट की कि जब वो India को रिप्रेजेंट करते थे United Nations में, उस टाइम भी उनके काम की काफ़ी सराहना हुई थी, ना ही India में बल्कि पूरे वर्ल्ड में, और स्टार्टिंग से ही उन्होंने India के डेवलपमेंट में काम किया है। आइए फ्रेंड्स, थोड़ी नज़र डालते हैं hamid ansari जी के कैरियर पर। hamid ansari जी ने 1961 में इंडियन फॉरेन सर्विसेज को ज्वाइन किया। उनकी फॉरेन सर्विसेज वाले पेपर में ऑल India लेवल पर फोर्थ रैंक आई थी। फॉरेन सर्विसेज में आने के बाद उन्होंने बहुत जगह एज ए एम्बेसडर काम किया। वो 1976 से लेकर 1980 में यूएई में एम्बेसडर रहे। 1980 से लेकर 1985 में वो चीफ ऑफ प्रोटोकॉल ऑफिसर रहे गवर्नमेंट ऑफ India में। 1984 में उनको अपने काम के लिए पद्मश्री भी मिलता है। उसके बाद वो 1985 से लेकर 1989 में हाई कमिश्नर रहे ऑस्ट्रेलिया में। फिर 1989 से लेकर 1990 तक वो एम्बेसडर रहे अफगानिस्तान के। फिर 1990 से लेकर 1992 तक एम्बेसडर थे वो ईरान के। उसके बाद उनको यूएन में सेलेक्ट कर लिया जाता है as a permanent representative of India और वो वहाँ पर काम करते हैं 1993 से लेकर 1995 तक। फिर वो 1995 से लेकर 1999 तक एम्बेसडर रहते हैं सऊदी अरेबिया के। उसके बाद उन्होंने बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में एज अ विजिटिंग प्रोफेसर भी काम किया, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, वो वाइस चांसलर भी रहे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के, और साथ में वो जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी से भी जुड़े रहे। 2004 और 2006 के बीच hamid ansari जी को India UK round table conference में को चेयरमैन बनाया गया था। 2004 से लेकर 2006 के बीच वो मेंबर भी रहे इंडियन सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड के। 2006 में hamid ansari जी को नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ का चेयरमैन भी बनाया गया था। इसी के साथ उन्होंने और भी कई स्तर पर काम किया और फाइनली 2007 में वो वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीत जाते हैं और फिर वो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ India बनते हैं। इसी के साथ वो दूसरे ऐसे वाइस प्रेसिडेंट थे जिनको री इलेक्ट करा जाता है और फिर से वो 2012 से लेकर 2017 तक India के वाइस प्रेसिडेंट रहते हैं, यानी कि 10 साल तक Mr Hamid Ansari जी India के वाइस प्रेसिडेंट रहे। hamid ansari जी पर जब ये सब एलिगेशंस लगाई जा रही थी तो इन सब का जवाब देने के लिए कांग्रेस के प्रवक्ता जयराम रमेश जी ने इस मुद्दे पर कुछ कहा। यहाँ पर मिस्टर जयराम रमेश जी ने कहा कि ये सब जो एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं ये कहीं ना कहीं जानबूझकर BJP के प्रवक्ताओं की कोशिश है, जहाँ पर वो हमारे former prime minister Hamid Ansari जी का और कांग्रेस प्रेसिडेंट सोनिया गांधी जी का चरित्र हनन करना चाहते हैं और जानबूझकर उन पर ऐसे आरोप और प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं। यहाँ पर उनका कहना था कि ये BJP की एक बहुत बड़ी साजिश है, जहाँ पर वो पब्लिक डोमेन में हो रहे डिबेट को भटकाना चाहती है और असली मुद्दों को छुपाना चाहती है, और यहाँ पर जानबूझकर झूठों का जाल बिछाया जा रहा है ताकि वो आम जनता को गुमराह कर सके। ये कहना था यहाँ पर मिस्टर जयराम रमेश जी का। तो यहाँ पर हमको देखने को मिलता है कि इस विवाद ने पॉलिटिकल मोड़ भी ले लिया है। आने वाला समय ही बता पाएगा कि इन आरोपों में कितनी सच्चाई है। आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि Indian democracy में वाइस प्रेसिडेंट का क्या रोल होता है। Vice president of India दूसरा सर्वोच्च संवैधानिक पद है India में। India में वाइस प्रेसिडेंट के ऑफिस का टर्म पाँच साल होता है। Vice president of India ex officio chairman होते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट्स यानी कि राज्यसभा के, और इसी के साथ वो किसी और लाभ के पद पर नियुक्त नहीं हो सकते। और अगर हम बात करें कि कौन एलिजिबल होता है वाइस प्रेसिडेंट बनने के लिए, तो सबसे पहले कंडीशन है कि वो India का नागरिक होना चाहिए, उनकी उम्र 35 साल से ज़्यादा होना चाहिए, वो राज्यसभा के मेंबर बनने के लिए क्वालिफाइड होना चाहिए, और लास्ट कंडीशन ये है कि वो कोई भी लाभ के पद को होल्ड नहीं कर सकते अगर वो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन को लड़ना चाहते हैं। अब बात आती है कि India में वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट कौन करता है, कौन उनका चुनाव करता है। तो हमारे संविधान का आर्टिकल 66 बताता है कि elected members of Rajya Sabha, nominated members of Rajya Sabha और साथ में इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ लोकसभा, ये सब लोग मिलकर India के वाइस प्रेसिडेंट को इलेक्ट करते हैं। यहाँ पर जो वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव होते हैं वो election commission of India conduct कराती है और इसका प्रोसेस पूरा the presidential and vice presidential election rules 1974 में दिया गया है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 67 ये बताता है कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ India को कैसे रिमूव किया जा सकता है। अगर किसी भी वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करना है तो राज्यसभा को रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है एब्सोल्यूट मेजोरिटी से, यानी कि उस वक्त जितने भी टोटल मेंबर हैं राज्यसभा के उसका 50% प्लस वन वोट को बोला जाता है एब्सोल्यूट मेजोरिटी। इस मेजोरिटी से राज्यसभा रेजोल्यूशन पास करती है और फिर इसी मेजोरिटी से लोकसभा को एग्री करना पड़ता है। और ये प्रक्रिया तब होती है जब 14 दिन पहले वाइस प्रेसिडेंट जी को नोटिस दिया जाता है कि हम उनको रिमूव करना चाहते हैं। तो India में वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव किया जाता है, इम्पीच नहीं किया जाता। ये बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, इसको याद रखिएगा। आइए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि वाइस प्रेसिडेंट के पास क्या पावर होती है। मूलतः इंडियन वाइस प्रेसिडेंट राज्यसभा के चेयरमैन के रूप में आपको देखने को मिलेगा, मगर इसके अलावा भी वाइस प्रेसिडेंट की और जिम्मेदारियां होती हैं। सबसे बड़ी जिम्मेदारी यहाँ पर जो वाइस प्रेसिडेंट की होती है वो ये है कि अगर किसी भी परिस्थिति में प्रेसिडेंट ऑफ India काम नहीं कर पा रहे हैं, वो अपनी ड्यूटी को संभालने में असमर्थ होते हैं, तो उस समय vice president of India president of India के रोल में आ जाते हैं और वो पूरी जिम्मेदारी निभाते हैं प्रेसिडेंट ऑफ India की। सबसे बड़ी जिम्मेदारी यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट की यही होती है। इसी के साथ हमको ये बात भी याद रखना चाहिए कि vice president of India Rajya Sabha के मेंबर नहीं होते हैं और साथ में उनको वोटिंग करने का हक भी नहीं होता है। मगर जब ऐसी कंडीशन आती है राज्यसभा में कि इक्वल नंबर ऑफ वोट्स आ जाते हैं, तब वो अपना कास्टिंग वोट डाल सकते हैं ताकि उस इशू को वो रिजॉल्व कर सकें। इसके अलावा सिर्फ वो राज्यसभा में एज अ चेयरमैन ही रहते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने देखा कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ India का कितना बड़ा रोल होता है Indian democracy में। आइए अब हम वाइस प्रेसिडेंट ऑफ India पर एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और इनमें से हमको एक करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि चेयरमैन ऑफ राज्यसभा और डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा वो मेंबर नहीं होते हैं राज्यसभा के। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि जो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं राज्यसभा के और लोकसभा के, उनके पास वोटिंग करने का हक नहीं होता है प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, मगर उनके पास वोटिंग करने का हक होता है vice president के इलेक्शन में। तो फ्रेंड्स, इसमें पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि deputy chairman of Rajya Sabha Rajya Sabha का मेंबर होता है, और यहाँ पर दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने जो रिसेंट controversy है उसको डिस्कस करा और साथ में यहाँ पर vice president of India के रोल को भी डिस्कस किया। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then friends, bye bye and take care.